नमस्कार मेनिहा जोशी आप देख रहे हैं दवफेक्ट इंडिया राजस्तान विधान सबाचनाव भले ही वसंद्रा राजे के चहरे पर नहीं लड़े गए हों लेकिन बीजेपी सत्ता में आती है तो पीएम मोधी भी पूर्वसीयम राजे का रास्ता नहीं रोक पाएंगे बीजेपी के रास्ट्रे या नेत्रत्व वसंद्रा राजे के जगे किसी अन्य को बेठाना चाहेगा तो पार्टी में विद्रोह हो सकता है सियासी जानकारों का केना है कि राजस्तान धान सबाजनाव भले ही वसंद्रा राजे के चेहरे पर नहीं लड़े गए हूँ लेकिन बीजेपी सत्ता में आती है तो पीएम मोधी भी पूर्वसीयम वसंद्रा राजे का रास्ता नहीं रोक पाएंगे एन वक्त पर RSS ने रणनीती बदल दी है राजनेतिक विसलेशकों का कहना है कि 199 में से 65 बीजेपी प्रत्याशी वसंद्रा राजे के कट्टर समर्थक है बीजेपी आलाकमान के लिए इतनी बड़ी संख्या में विधायकों को अन देखी करना मुश्किल हो सकता है सियासे जानकारों का कहना है कि वसंद्रा राजे ने इस बार सिर्फ अपने समर्थकों के विधानसवाश शेत्र में ही प्रचार किया है बता दें कि तिजारा से बीजेपी प्रत्याशी महिंद बाबा बालकनात और बहरोड से जस्वंत यादव वसंदार राजे की पैरवी कर चुके हैं सुत्रों के अनुसार पार्टे में संभावित विद्रों को रोकने के लिए RSS ने एन वक्त पर रणीती बदल दी है RSS को राजस्तान में वसंदार राजे के मुकाबले कोई दमदार चहरा नहीं मिला है घुमा फिराकर बात वसंदार राजे पर आकर ही समाप्त हो गई मतलब साफ है कि मुख्य मंत्री के तोर पर RSS की पहली पसंद के वसंदार राजे ही उभधी है सुत्रों के अनुसार RSS की मनशा पहले रेल मंत्री अश्वनी वैश्णव और दियाकुमारी पर दाउं खेलने की थी रेल मंत्री को पार्टी ने बतोर भ्रहमन चेहरे के तोर पर प्रोजेक्ट भी किया था लेकिन वसुंद्रा राजे के तुलना में मजबूत साबित नहीं हो पाए पार्टी का एक गुट दियाकुमारी का विरोध कर रहा है वसुंद्रा राजे समर्थकों के दियाकुमारी मनजूर नहीं है सियासी जानकारों का कहना है कि वसुंद्रा राजे को CM फेस घोशित नहीं करने के पीछे रणिती RSS की ही थी लेकिन पिछले 6 महीने के दोरान वसुंद्रा राजे ने जबरदस्त वापसी की है सियासी जानकारों का कहना है कि BJP में सत्ता में आती है तो वसुंद्रा राजे का CM बनना लगभग तैय माना जा रहा है दिसंबर को परिणाम आएंगे राजनितिक विसलेश को का कहना है किस बार भी राज बदलेगा रिवाज नहीं बदलेगा यानि हर पांच साल बाद सत्ता परिवर्तन का जो ट्रेन है वे बरकरार रहनी की संभावना है राजस्तान में 1993 से हर पांच साल बाद में सत्ता बदलती रही है इस बार CM गहलोत ने रिवाज को तोड़नी के लिए हर संभव कोशिश की है समाजे कल्यान से जुड़ी योजनाओं के माध्यम से सत्ता में वापसी की बात कर रहे है सियंग गहलोत का कहना है कि इस बार उनकी सरकार रिपीट होगी जबकि BJP का कहना है कि ट्रेंड बरकरार रहेगा ऐसी ही तमाम जानकारियों के लिए बने रहें The Fact India के साथ मैंने आजोशे ताजा खवरों के लिए बिजिट करें The Fact India की वेबसाइट और डाउनोड करें The Fact India एब